Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। तो दोस्तों सबसे पहले तो यार बताओ कैसे हो आप सभी लोग। उम्मीद करता हूं कि बहुत अच्छी तरीके से आप पढ़ाई कर रहे होंगे और आप लोग के लिए सिक्स स्टैंडर्ड के लिए बहुत सारे सब्जेक्ट के लेक्चर बाय लेक्चर वीडियोस हमारे चैनल के ऊपर प्रेजेंट है। आप अच्छी तरीके से पढ़ाई करते रहो। तो six standard subject by videos are coming regularly. बहुत अच्छी तरीके से साइंस का चल रहा है, मैथ्स का चल रहा है एंड बाकी हिस्ट्री और ज्योग्राफी के तो हम लोग वीडियोस ला ही रहे हैं। तो आज अगेन मैं लेकर आया हूं दोस्तों सिक्स स्टैंडर्ड के लिए ज्योग्राफी सब्जेक्ट। जी हां दोस्तों, पहला chapter the earth and the gravity graticule, ये हमारा चैप्टर चल रहा था दोस्तों। बहुत बेहतरीन तरीके से एक लेक्चर हमने बना लिया, आज दूसरा लेक्चर है। बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ाई करने वाले हैं। और अगर आपने अभी तक मुझे Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो जरूर से फॉलो करना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो बेसिक तौर पे अगर बात किया जाए, हमने पिछले लेक्चर में क्या क्या पढ़ा था आपको याद होगा कि हमने प्रीवियस लेक्चर में हमने पढ़ा था अर्थ क्या होता है, अर्थ के बारे में हमने पढ़ा था, ग्रेटिक्यूल का मतलब हमने आपको बताया था कि अर्थ के क्या क्या फैक्टर्स होते हैं, कैसा कैसा शेप होता है उसका, ये सभी जानकारी हमने प्रीवियस लेक्चर में आप लोगों को दी थी। एंगुलर डिस्टेंस के बारे में बताया था, कौन सा डिग्री किधर होता है अर्थ के एक स्पीयर जो शेप होता है उसके रिगार्डिंगली, ऐसे बहुत सारी चीजें बात की थी। ठीक है, तो चलिए आज उसी को आगे बढ़ाएंगे और एक बेहतरीन टॉपिक हमें पढ़ना है जिसका नाम है parallels of latitude. This is the diagram for the parallels of latitude. यहां पे मैं लिख सकता हूं यहां पे, ठीक है, parallels of latitude, this is the parallels for latitude. अब इसका मतलब क्या होता है इसको मैं आपको समझाता हूं, ध्यान से देखना। ये ये वीडियो अगर आप देख लोगे एंड तक तो बहुत सारे डाउट्स आपको क्लियर हो जाएंगे। तो पैरेलल्स ऑफ लैटिट्यूड की अगर मैं बात करूं दोस्तों, कि अगर हम बात करें एक अर्थ की, हमारा जो अर्थ होता है, जैसे कि हमारा अर्थ कैसा है, गोल है। जैसा कि आप जानते हैं हमारा जो पृथ्वी है दोस्तों वो क्या है, गोल है। ठीक है, थोड़ा बड़ा बनाता हूं, ये हमारा पृथ्वी है, ये हमारा अर्थ है। अब अर्थ की बात करें, हमने कल डिस्कस किया था कि इसका जो सेंटर पॉइंट से एक स्ट्रेट लाइन अगर मैं पास कर दूं, इसको हम लोग बोलते हैं इक्वेटर। फिर इक्वेटर के आप ऊपर की तरफ जाओगे तो आपका एंगल्स डिवाइड होता है, जिसको हम लोग एंगल डिस्टेंस बोला था। एंगुलर डिस्टेंस मतलब एक होता है थर्टी डिग्री, फिर होता है सिक्सटी डिग्री, फिर बीच में होता है नाइनटी। फिर वैसे ही इस साइड से भी आप देखोगे तो एक होता है थर्टी डिग्री, फिर यहाँ पे सिक्सटी डिग्री, फिर बीच में होता है नाइनटी। तो ये हो गया आपका thirty degree, sixty degree, ninety degree. वैसे ये आपका thirty degree, sixty degree and ninety degree, ठीक है, नाइनटी डिग्री होता है, ठीक है ना। ये आपका क्या है, ऊपर का डायरेक्शन यानी नॉर्थ का डायरेक्शन है, नॉर्थ पोल, ये आपका साउथ का डायरेक्शन है यानी कि ये साउथ पोल है। ये आपको पता है, ये हमने पिछले लेक्चर में भी आपको बताया था। लेकिन अगर मैं आपको बोलूं ये जो थर्टी डिग्री का है तो यहां पे थर्टी है तो यहां पे भी लगभग थर्टी होगा, यहां पे भी थर्टी होगा, यहां पे भी सिक्सटी होगा, इस प्रकार से होगा। अगर मैं थर्टी डिग्री पे एक एलिप्स बनाऊं, एलिप्स मतलब पता है ना, जैसे हमने मैंने आपको कल बताया था एलिप्टिकल ऑर्बिट होता है, <coughs> ठीक है। एलिप्स अगर मैं बनाऊं और सेम एक और एलिप्स में बनाऊं, कहां पे, सिक्सटी डिग्री पे, तो मुझे एक बात बताओ कौन सा एलिप्स बड़ा रहेगा? तो हम लोग क्लियर कट बोल सकते हैं कि जो एलिप्स मैं थर्टी डिग्री पे बनाऊंगा वो थोड़ा सा बड़ा रहेगा, it will be bigger than the sixty degree. यहां पे दिख भी रहा है, थर्टी डिग्री से पकड़ के अगर मैं बनाऊं तो ये थोड़ा बड़ा बन रहा है और सिक्सटी डिग्री को पकड़ के मैं बनाऊं तो ये छोटा बन रहा है। तो इससे क्लियर कट क्या पता चलता है कि हमारा जो पृथ्वी है ये बीच से थोड़ा बड़ा है, जैसे जैसे ऊपर आते जाएगा उसका जो सर्कमफरेंस है, जो डायमीटर है वो कम होते जाएगा। इसका मतलब अगर मैं एक एलिप्स को हमारे ट्वेंटी डिग्री पे बनाऊं, थर्टी डिग्री पे बनाऊं और वही चीज मैं हायर एंगल पे बनाऊं 60 70 डिग्री पे, तो जो हायर एंगल होगा उसका एलिप्टिकल ऑर्बिट छोटा होगा, उसका जो एलिप्स बनेगा वो थोड़ा सा छोटा हो जाएगा, ठीक है ना। क्योंकि यहाँ पे स्पीयर जो है ना, स्पीयर का शेप ऐसा होता है कि ये जो पॉइंट होता है, ये इतना जो पॉइंट होता है यहाँ पे सबसे ज्यादा डायमीटर होता है, लेकिन जैसे जैसे हम नीचे बढ़ते जाए या फिर जैसे जैसे हम ऊपर बढ़ते जाओ, ये स्पीयर का जो डायमीटर है वो कम होते जाता है। और स्पीयर ऐसे ही होता है ना, बॉल आपने देखा ही होगा, तो इस प्रकार से चीजें होती है। और अगर हम बात करें यहाँ पे कि जो एलिप्स होता है ना डायग्राम में, अगर हम बात करें तो एंगुलर डिस्टेंस भी उसके हिसाब से चेंज होता रहता है। तो यहाँ पे समझ लो आपका एंगुलर डिस्टेंस 30 था, यहाँ पे एंगुलर डिस्टेंस 60 था, यहाँ पे 90 था। तो हमने पढ़ा था किस प्रकार से ये जो एंगल होता है सेम यहाँ पे भी एक एंगल बना सकते हो आप लोग, तो ये जो एंगल है वो इसके बराबर होगा। तो ये सभी चीज एंगुलर डिस्टेंस का जो फंडा है वो हमने पिछले लेक्चर में डिस्कस कर लिया था, ठीक है ना। और ये जो चीजें बन रही है ना, जो सर्कल्स बन रहे हैं ना एंगुलर डिस्टेंस के हिसाब से, जो एंगुलर डिस्टेंस के हिसाब से ये जो सर्कल्स हमने बना है, ये वाले सर्कल्स, ये वाले सर्कल्स, ये सर्कल्स जो बन रहे हैं, मतलब इन शॉर्ट हमारा ये जो चीजें है ना, सर्कल्स बनने के बाद कैसा दिखेगा, ये मैं आपको थोड़ा सा और अच्छे से रफ करके बताता हूं। सर्कल्स अगर आप बनाओगे हर एक एंगल से तो आपका एक्चुअल में पृथ्वी कैसा दिखेगा दोस्तों, इस प्रकार का दिखेगा। ये हमारा पृथ्वी है और यहाँ पे आपके जो सर्कल्स है वो एक्चुअल में कैसे दिखेंगे, लाइंस दिखेंगे ना, आपके जो सर्कल्स दिखेंगे वो क्या दिखेंगे दोस्तों, ऐसे लाइंस दिखेंगे, क्योंकि है तो ये गोल ना, ये पृथ्वी जो है गोल है, तो ये एक्चुअल में आपको सीधा सीधा इधर से देख रहे हो तो लाइन लग रहा है, लेकिन एक्चुअल में ये कैसा है, एलिप्टिकल ऑर्बिट है, एलिप्स है। तो यही जो सर्कल है ना, इसी को हम लोग बोलते हैं दोस्तों, क्या बोलते हैं, पैरेलल्स। इसको क्या बोलते हैं, पैरेलल्स ऑफ लैटिट्यूड। क्या बोलते हैं, पैरेलल्स ऑफ लैटिट्यूड बोलते हैं। क्यों? क्योंकि ये पैरेलल ही दिखते हैं। अगर सामने से आप पृथ्वी को देखोगे, मतलब जब हमारा जो ऑर्बिट बनता है ज्योग्राफिकल कंडीशन के हिसाब से, तो वो क्या बनता है, एक लाइंस बनता है, उसी चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, पैरेलल्स ऑफ लैटिट्यूड बोलते हैं, ठीक है ना। और ये जो वैल्यूज होते हैं पैरेलल्स ऑफ लैटिट्यूड के, वो डिग्रीज में मेजर करते हैं। जैसे आपको पता है ये आपका बीचों बीच ये जीरो डिग्री होता है, इसके बाद थर्टी डिग्री होता है, ये सिक्सटी डिग्री होता है, फिर यहाँ पे आपका नाइनटी डिग्री होता है। वैसे ये थर्टी डिग्री नीचे की तरफ आ रहा है, साउथ हो जाएगा, ये सिक्सटी डिग्री साउथ हो जाएगा, ये 90 डिग्री। तो इस प्रकार से क्या हो जाता है, एंगुलर मेजरमेंट जो किया जाता है वो डिग्रीज में मेजर किया जाता है, ठीक है ना। और ये जो डिग्रीज होते हैं ना पैरेलल के ऊपर, ये इक्वेटर के हिसाब से मेजर किया जाता है। और इसीलिए जो इक्वेटर का जो लाइन है, यानी ये जो लाइन है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, इक्वेटर, इसको हम लोग क्या मानते हैं, जीरो डिग्री मानते हैं। क्या मानते हैं, जीरो डिग्री। तो हमेशा याद रखना, एक जीरो डिग्री होता है, उसके ऊपर नॉर्थ साइड अगर बढ़ते जाओगे तो आपका डिग्रीज बढ़ते जाते हैं, ten twenty thirty thirty sixty ऐसा करके नाइनटी तक जाता है स्ट्रेट, यहां तक आ गया मतलब नाइनटी आ गया, फिर वहां से वापस से इस प्रकार आता है। तो ये जो डिग्रीज होते हैं ये हमें क्या बताते हैं, दैट इज एंगुलर डिस्टेंस हमें बताते हैं। और जो जीरो वाला है इक्वेटर, ये सबसे लंबा है ना, आप देखो ये जो ये जो एलिप्स बना है, ये जो ऐसा सर्कल बना होगा इस तरीके से, ये आपका क्या होगा, सबसे बड़ा सर्कल होगा, क्योंकि ये जीरो पे है तो ये सबसे लंबा इसमें डायमीटर कौन सा होगा, यही वाला होगा। तो इक्वेटर के ऊपर जो भी सर्कल बन रहा होगा, यानी कि जो अर्थ का जो इक्वेटर का जो लैटिट्यूड वाला जो लाइन है, ये सबसे बड़ा होगा, it is the largest. And सबसे छोटा कौन सा होगा, जो सबसे यहां पे बनेगा टॉप पे 90 डिग्री वाले पे।
ठीक है ना, ये इसके हिसाब से हम लोग को समझ में आ रहा होगा। तो जो एंगुलर डिस्टेंस होता है, जो पैरेलल्स होते हैं जो नॉर्थ की तरफ और साउथ की तरफ, वो क्या होते हैं, इंक्रीज हो जाते हैं अवे फ्रॉम द इक्वेटर, ठीक है ना। तो एंगुलर डिस्टेंस क्या होते जाते हैं, जैसे जैसे हम लोग नॉर्थ की तरफ बढ़े या फिर साउथ की तरफ बढ़े, हमारा जो एंगुलर डिस्टेंस जो होता है, एंगुलर मेजरमेंट जो होता है, जिसको हम लोग एंगल्स बोल सकते हैं, ये एंगल्स क्या होते जाते हैं दोस्तों, एंगुलर डिस्टेंस ऑफ पैरेलल जो होते हैं वो इंक्रीज होते जाते हैं जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ते जाएंगे। ये भी यहाँ पे आप डायग्राम देखोगे तो यहाँ पे साउथ डायरेक्शन है, नॉर्थ डायरेक्शन है, यहाँ पे एंगल्स दिए हुए देखो जीरो डिग्री इक्वेटर से स्टार्ट हो रहा है, जीरो, ये हमारा देखो इस प्रकार से दिया हुआ है, हम लोग ने स्ट्रेट बनाया ना, लेकिन ये एक्चुअल में कैसे स्टार्ट हो रहा है, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। ये आपका जीरो का लाइन हो गया, इसके बाद ये दूसरा लाइन हो गया टेन डिग्री का, उसके बाद ये तीसरा लाइन हो गया ट्वेंटी डिग्री, उसके बाद ये चौथा लाइन थर्टी डिग्री का। समझ में आ रहा है, इस प्रकार से, इस प्रकार से बनते जा रहा है। फिर ये फोर्टी का, फिफ्टी का, ठीक है ना, सिक्सटी का, ऐसे करते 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 ये पूरा एक सर्कल जैसा बन रहा है। लेकिन एक्चुअल में जब आप इसको सामने से देख रहे हो तो ये एक लाइन जैसा दिखता है जो कि पैरेलल, और इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, पैरेलल्स ऑफ लैटिट्यूड जो है वो कहा जाता है। क्लियर है, समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं कि बहुत बेहतरीन तरीके से आपको ये समझ में आ गया होगा। और जो इक्वेटर है एक्चुअल में क्या करता है, इक्वेटर का जो काम है ना दोस्तों, ये अर्थ को ऊपर नीचे दो हिस्सों में डिवाइड करता है। ऊपर वाले हिस्से को नॉर्थ बोलते हैं, नीचे वाले को साउथ बोलते हैं। तो ये जो पूरा ऊपर का जो हिस्सा है, अगर मैं बात करूं, ये जो आपका पूरा ऊपर का जो हिस्सा दिख रहा है इतना, ये जो इतना हिस्सा दिख रहा है, इसको हम लोग बोलते हैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर। क्या बोलते हैं दोस्तों, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर। जैसे कि आप जानते हो हेमिस्फीयर का मतलब मैथ्स में होता है आधा, सर्कल का आधा। तो ये सर्कल है, स्फीयर है, स्फीयर को आधा काट दिया जाए तो ऊपर जो नॉर्थ पोल का पार्ट है इसको कंसीडर किया जाएगा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, और ये जो नीचे वाला पोर्शन है इतना, ठीक है ना, ये जो नीचे वाला इतना पोर्शन है इसको क्या कहते हैं, इसको कहेंगे हम लोग साउदर्न हेमिस्फीयर। क्या कहेंगे दोस्तों, साउदर्न हेमिस्फीयर। समझ में आ गया दोस्तों। तो एक है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर जो ऊपर का पार्ट है, जो इक्वेटर के ऊपर का पार्ट है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, जो इक्वेटर के नीचे का पार्ट है वो साउदर्न हेमिस्फीयर, और ये आपका इक्वेटर। समझ में आ गया। ये बीच वाला जो लाइन होता है जीरो डिग्री पे वो होता है आपका इक्वेटर। समझ में आ गया, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, साउदर्न हेमिस्फीयर। और जैसे कि आप जानते हो कि नॉर्थ एंड साउथ जो है ना इक्वेटर के, ठीक है, जैसे जैसे हम लोग ऊपर जाते जाएंगे, जैसे कि आप देख पा रहे हो ये जीरो वाला सबसे बड़ा था, लेकिन जैसे जैसे आप ऊपर जाते जाओगे नॉर्थ की तरफ या फिर साउथ की तरफ, तो ये जो है ना वो छोटे होते जा रहे हैं। सबसे बड़ा जीरो वाला था, लेकिन जैसे जैसे आप देखोगे तो ये जितने भी लाइन से छोटे होते जा रहे हैं, और कहां तक छोटे होंगे, सबसे छोटा हो जाएगा नाइंटी वाला पार्ट। समझ में आ रहा है। तो इस प्रकार से वो छोटे होते जाते हैं, ठीक है। और ये जो पॉइंट्स होते हैं ना, कि ना, ये जो पॉइंट्स होते हैं जहां पे सबसे लास्ट आता है, ये आपका क्या होता है, पोल बोलते हैं इसको, नॉर्थ पोल और साउथ पोल बोला जाता है। जैसे नॉर्थ पोल है हमारा पृथ्वी का सबसे ऊपरी पार्ट, यानी नॉर्थ का part, that is the north pole, और पृथ्वी का सबसे नीचे का part that is south pole. तो नॉर्थ पोल और साउथ पोल इस प्रकार से ये चीजें होती है। क्लियर है, समझ में आ गया दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं ये चीज समझ में आ गया होगा। और जब भी हम लोग कोई पैरेलल का वैल्यू अगर मेजर करते हैं, ठीक है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर से साउदर्न हेमिस्फीयर तक, तो ये जो पैरेलल्स होते हैं ना, अगर हम बात करें, ठीक है ना, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर से, उसको हम लोग फाइव डिग्री या फिर फिफ्टीन डिग्री नॉर्थ के हिसाब से मेजर करते हैं। जैसे कि यहां पे लिखा हुआ है ये टेन डिग्री, समझ में आ रहा है, देखो ध्यान से, ये क्या लिखा है 10 डिग्री, तो ये एक्चुअल में हम लोग कहां जा रहे हैं नॉर्थ, तो ये 10 डिग्री नॉर्थ हो जाएगा, 20 degree north, 30 degree north, 40 degree north हो जाएगा। वही ये जो नीचे के लाइंस बनेंगे ये क्या हो जाएंगे, साउथ वाले लाइंस है, ठीक है ना। तो ये भी अगर 10 20 के हिसाब से मैं बनाऊं तो ये हो जाएगा 10 20 30, लेकिन ये 10 डिग्री साउथ बोलेंगे, 20 डिग्री साउथ, क्यों? क्योंकि यहां पे भी 20 डिग्री है लेकिन ये नॉर्थ है, यहां पे भी 20 डिग्री है लेकिन ये साउथ है, तो ये हो जाएगा 20 डिग्री नॉर्थ, 20 डिग्री साउथ। और ये क्यों यूज होता है, ताकि लोकेशन का पता चले। अगर कोई इंसान है और बोलेगा कि मैं अर्थ के 20 डिग्री पे खड़ा हूं, तो लेकिन कौन सा 20 डिग्री भैया, समझ में आना चाहिए ना, तो 20 डिग्री नॉर्थ पे खड़ा हूं या फिर 20 डिग्री साउथ पे खड़ा हूं, तो इसको हम लोग बोलते हैं, अगर नॉर्थ में है तो उसको समझ जाएगा कि हमारा जो इक्वेटर है, जीरो वाला जो लाइन है दोस्तों, ये इक्वेटर के वो नॉर्थ में खड़ा हुआ है, तो 20 डिग्री पे वो चले जाएगा। और कोई बोलेगा कि 20 डिग्री साउथ में हो तो वो तो साउथ के 20 डिग्री पे चले जाएगा। लेकिन ये सिर्फ लैटिट्यूड नहीं होता, इसमें लॉन्गिट्यूड्स भी होते हैं। लॉन्गिट्यूड्स मतलब ऐसे ऐसे लाइंस भी होते हैं ताकि एग्जैक्ट लोकेशन पता चल सके। ये जो लाइंस है ना वो ऐसे ऐसे लाइंस भी होते हैं। तो लॉन्जिट्यूड्स एक्चुअल में क्या होता है, इसके क्या रोल्स है, क्या बेनिफिट्स है और ये क्यों होता है, ये हमें एक्चुअल में लोकेशन को ट्रेस करने के लिए होता है। जैसे हम लोग जीपीएस देखते हैं, बहुत सारी चीजें हैं ना, ये पूरा लोकेशन का खेल है। तो एक्चुअल में ये सब फंडा क्या होता है, ये सभी चीज ना लॉन्गिट्यूड के बारे में हम लोग अगले लेक्चर में पढ़ेंगे, तो आपको कोई चिंता करने की जरूरत नहीं। यहां पे भी अगर हम बात करें, अगर आप देखोगे, ठीक है ना, क्लियर कट आपको दिख रहा होगा, this point is called as the earth centre, ठीक है ना, अर्थ सेंटर है। तो ये आपका क्या है दोस्तों, ये पूरा आप देखोगे तो ये जो लाइंस इस प्रकार जो आपको दिख रही होगी ये सब लैटिट्यूड्स है, लेकिन यहां पे आपको इस प्रकार की भी लाइंस दिख रही है, दिख रहा है, ये दिख, दिख रहा है आपको, या इस प्रकार से लाइंस आपको दिख रही है। यहां पे भी देखो इस प्रकार से लाइन आपको जाती हुई दिख रही है। तो ये जो लाइंस है ना, ये एक्चुअल में क्या है दोस्तों, ये है आपका लॉन्गिट्यूड। जैसे ये लैटिट्यूड था वैसे ये लॉन्गिट्यूड है। तो लॉन्गिट्यूड क्या होता है, ये सभी चीज हमारे अगले लेक्चर में आएगा, हम डिस्कस करेंगे कि क्या होता है क्या नहीं होता है। समझ में आ गया दोस्तों, तो कोई चिंता की बात नहीं है। तो एग्जैक्टली लॉन्गिट्यूड क्या होता है ये हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ाई करेंगे। तो उम्मीद करता हूं कि ये वाला पार्ट जो था लैटिट्यूड क्या होता है और ये सभी चीज आपको बहुत अच्छी तरीके से क्लियर हो गया होगा। तो फिलहाल आज का लेक्चर इसी के साथ समाप्त होता है। बहुत ही छोटे छोटे चीजें हैं, ज्योग्राफिकल चीजें बस अच्छे से आपको लर्न करनी होती है। जितना कॉन्सेप्ट था मैंने समझा दिया, लेकिन ज्योग्राफिकल चीजें आंसर्स को, क्वेश्चन आंसर्स को अच्छी तरीके से लर्न करना और एग्जाम में अच्छी तरीके से लिख के आना, आपको बहुत अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। ठीक है, चलो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कॉमेंट करके जरूर से बता देना। वीडियो अगर पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना। और अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार, तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.